ये वाला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, ये पहला नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है। कह रहा है दिए गए युग्म, दिए गए पांच युग्मों में से किसी चार युग्म किसी एक प्रकार से संबंधित है, असंगत युग्म चुनना है। देखिए ध्यान से, पहला ऑप्शन दिया गया आपका दो अनुपाते सात, दूसरा एक अनुपाते जीरो दिया गया है, फिर तीन अनुपाते छब्बीस दिया गया है, फिर आपका चार अनुपाते क्या दिया गया है, पैंसठ दिया गया। देखिए बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है और यहाँ पर एक पाँच अनुपात एक सौ चौबीस दिया गया। यहाँ पर आपको बताना कौन सा युग्म जो है आपका असंगत यानी कि और चारों पांचों से भिन्न है। और चार ऑप्शन दिया गया दो पाँच चार और तीन, तो दो पाँच चार और तीन में हो सकता है। तो यानी कि पहला वाला जो है ये आपका इसी जैसा सारा होगा। तो पहला क्या देखिए दो और सात है, दो और सात में देखिए क्या डिफरेंस है, क्या आ, समानता है। तो दो और सात में क्या कर सकते हैं, दो का क्यूब करो तो दो का क्यूब कितना हो जाता है आपका आठ, आठ में से एक घटा दो तो कितना आ जाएगा आपका सात आ जाएगा। क्लियर है क्या, सब में वही हो रहा है। दूसरे में देखिए एक का क्यूब करो और माइनस एक करो तो एक का क्यूब कितना होता है सर जी एक, और एक में से एक घटा दो कितना आ गया जीरो, तो ये भी देखो फॉलो कर रहा है। तीसरा देखो सर तीन का क्यूब करिए, तीन का क्यूब माइनस एक कर दीजिए तो तीन त्रिका नौ, तीन सत्ताईस में से एक गया कितना हो जाएगा आपका छब्बीस हो जाएगा, तो ये भी आपका फॉलो कर रहा है। और ये वाला देखिए चार का क्यूब, तो चार का क्यूब माइनस एक करो तो चार चौका सोलह चौका चौंसठ में से एक गया कितना आ जाएगा आपका पैंसठ हो जाएगा। इसी तरह ये वाला देखिए पाँच का क्यूब माइनस एक करो तो पाँच का क्यूब माइनस एक करेंगे तो पचास पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस में से एक गया कितना हो जाएगा एक सौ चौबीस हो जाएगा। तो क्लियर है। तो यहाँ पर देखा जाए तो सॉरी चार का क्यूब माइनस एक, यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, चार का क्यूब माइनस एक बराबर क्या होता है सर आपका एक सौ चौंसठ में से एक घटाओ तो तिरसठ आना चाहिए, जबकि यहाँ पर पैंसठ आ रहा है। तो ये वाला ऑप्शन जो है आपका इन दोनों से क्या हो जाएगा भिन्न हो जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो इसका फोर्थ है ये आपका क्या हो जाएगा डिफरेंट हो जाएगा। क्लियर है, चलिए आई होप क्लियर हो गया होगा। चलिए ओके, सो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, ये सारे क्वेश्चन जो आज मैं करवाने वाला हूँ यहाँ पर, ये आपके जो UP triple S C junior assistant का एग्जाम है और ये समझ लीजिए उनके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है और यहाँ से क्वेश्चन बहुत सारे अभी तक पूछे गए हैं, इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपके एग्जाम में भी आगे इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं। चौबीस दिसंबर एग्जाम है, उसके हिसाब से आपको तैयारी करनी है और दस पंद्रह सेकंड का आपको हर क्वेश्चन में टाइम दिया जाएगा, तो कॉपी पेन लेकर साथ में बैठिएगा जिससे आप लोग उस क्वेश्चन को बाद में भी सॉल्व कर सको। ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को क्या कह रहा है, ये जो प्रश्न चिन्ह है इसके स्थान पर आने वाली संख्या को चुनना है, ये जो क्वेश्चन मार्क है इसके स्थान पर आने वाली संख्या को चुनना है। आप, आपको इतना टाइम मिल गया होगा, आपने देख लिया होगा, वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं जिससे आप लोग फिर से भी लगा करके आंसर दे सकते हैं। देखिए छः है, दस है, अट्ठारह है, तेरह है, उन्नीस है, पाँच है, अठहत्तर है, एक सौ नब्बे, फिर आपका क्या है क्वेश्चन मार्क है। तो इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर बताइए क्या आ सकता है। ध्यान से देखिए छः और तेरह गुणा करो, बहुत सिंपल है, छः और तेरह गुणा करो कितना आ गया आपका अठहत्तर आ गया। दस और उन्नीस का गुणा करो कितना आ जाएगा आपका एक सौ नब्बे आ जाएगा। इसी तरह अट्ठारह और पाँच का गुणा करने में कितना आएगा नब्बे आएगा। आसान था कि नहीं आसान था? तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आता है अगर आपको वीडियो समझ में आता है, अगर आपको क्वेश्चन, तो आप लोग लाइक करते हुए चलिएगा। इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी प्लस पर जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, वहाँ पर रोज़ क्लासेस चल रही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि एक जलपोत में सेना के कुल 1000 व्यक्ति यात्रा कर रहे हैं, जिनमें कुछ जवान और कुछ कप्तान हैं। प्रत्येक 24 जवानों पर एक कप्तान नियुक्त है। बताइए इस समूह में कुल कितने कप्तान हैं? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, कोशिश कीजिए पहले लगाने का, नहीं आता है फिर मैं आपको बताता हूँ। भाई एक जलपोत में सेना के कुल कितने व्यक्ति हैं? 1000 व्यक्ति हैं। तो कुल व्यक्ति कितने दिया गया आपका? 1000। सिंपल सा क्वेश्चन अभी आपको समझ में आ जाएगा। कुल व्यक्ति कितने दिए गए सर आपके? 1000 दिए गए हैं। ये चीज़ समझ में आ रहा है ना? कुल व्यक्ति आपके 1000 दिए गए हैं। इसके अलावा जिनमें कुछ जवान और कुछ कप्तान हैं और प्रत्येक 24 जवानों पर एक कप्तान नियुक्त है, यानी कि हर 24 जवान पर एक कप्तान नियुक्त है। तो हम मान लेते हैं कि कप्तानों की संख्या कितनी मान लें हम लोग, कप्तानों की संख्या मान लेते हैं यक्स। अगर कप्तान यक्स होंगे तो जवान कितने होंगे बताइए, क्योंकि प्रत्येक 24 जवान पर एक, प्रत्येक 24 जवान पर एक कप्तान है तो 24 गुणे यक्स हो जाएगा ना। कुल जवानों की संख्या कितनी हो जाएगी? 24 हो जाएगी। सिंपल है ना। तो बताओ कुल कप्तान और जवान मिलाकर कुल कितने व्यक्ति हो जाएंगे? यक्स प्लस चौबीस यक्स, और ये मिलकर कितना आ जाएगा सर आपका? 1000 दिया गया है, बराबर कितना हो जाएगा सर आपका? 1000 हो जाएगा। अब चौबीस एक्स और एक्स मिलकर कितना हो जाएगा आपका? पच्चीस एक्स बराबर कितना आपका? 1000 है। तो 1000 है तो एक्स का मान निकालिए, पच्चीस चौका कितना हो जाएगा आपका? 100। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा सर आपका? 40 आ जाएगा। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कुल कितने कप्तान हैं, कप्तानों की संख्या एक्स मानी तो एक्स का मान 40 आ गया है, तो कुल कितने कप्तान हैं सर आपके? 40 कप्तान थे। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। बताइए कस क्या ये क्वेश्चन में कोई भी डाउट है किसी को? डाउट होगा तो रिपीट करके जरूर देखिएगा वीडियो को, जिससे आपको समझ में आता रहे। क्लियर है? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि यदि किसी सांकेतिक भाषा में बैंड को, देखिए बैंड को ई डी क्यू जे इसके रूप में लिखा जाता है और जी I R D को जे एल यू जी के रूप में लिखा जाता है और लव को उसी भाषा में कैसे लिखा जाएगा? समझिए क्वेश्चन को क्या कह रहा है। बैंड, कोशिश करिए पहले आप लोग लाने की, उसके बाद यहाँ पर सॉल्यूशन देखा करिए, आंसर भी देते हुए चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बैंड है, बैंड को ई डी क्यू जी, थोड़ा टाइम मिल रहा है आपको, फटाफट लगाइए। जी हाँ, यहाँ पर जवाब देखिए काफ़ी लोग के आ रहे हैं। जी हाँ, थोड़ा शोर हो रहा है बाहर, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। आप क्या कर सकते हैं, जानवरों को तो हम रोक नहीं सकते हैं। चलिए, बैंड को ई डी क्यू जी के रूप में लिखा जा रहा है ना, तो देखिए ध्यान से, बैंड है B A N D, band को ई डी, देखो बी ए एन डी, यही तो है ना। कोड सबको पता है ना क्या होता है, इसका कोड 2 होता है, इसका कोड 1 होता है, एन का कोड कितना होता है सर? 14 होता है। इसके अलावा डी का कोड कितना होता है सर आपका? 4 होता है। और ई का कोड देखो ई डी क्यू जी। देखिए आसान है सर, ई का कोड कितना होता है सर आपका? पाँच होता है। इसका कोड कितना होता है? डी का चार होता है। क्यू का कोड कितना होता है? सत्रह होता है। जी का कोड कितना होता है? सात होता है। यानी कि इसमें भी प्लस तीन, इसमें भी प्लस तीन, इसमें भी प्लस तीन, इसमें भी प्लस तीन, सब में प्लस तीन प्लस तीन ही तो किया गया है। तो वही सेम चीज़ हम लोग देखिए ग्रिड में और जे एल यू जी में भी निकाल के देखिएगा। देखो जी का कोड सात, जे का कोड दस, सात और तीन दस का, तीन का डिफरेंस है ना। आई का कोड नौ, एल का कोड कितना होता है? बारह, यानी कि तीन का डिफरेंस। Are का कोड अट्ठारह, यू का कोड इक्कीस, यहाँ भी तीन का डिफरेंस, और डी का कोड चार और जी का कोड सात, तो यहाँ भी तीन का डिफरेंस। सब में प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन किया गया है। तो वही चीज़ दोस्तों हम लोग लव में भी कर देंगे, एल ओ वी ई। तो लव में अगर हम लोग करेंगे तो एल प्लस तीन करो कितना आ जाएगा? एल प्लस तीन करने पे जे के एल, एल प्लस तीन यानी बारह तीन पंद्रह यानी कि ओ आ जाएगा। ओ प्लस तीन पंद्रह तीन अट्ठारह यानी कि आर आ जाएगा। इसके अलावा भी प्लस तीन, तो आपका भी का मतलब होता है भी प्लस तीन, भी का मतलब होता है आपका बाईस, बाईस ही तो होता है ना सर, बाईस तीन कितना हो जाएगा? पच्चीस, यानी कि आपका वाई हो जाएगा। और उसके बाद ई प्लस तीन, ई का मतलब क्या होता है दोस्तों आपका? ई का मतलब आपका होता है पाँच तीन आठ, यानी कि आपका एच हो जाएगा। तो बताइए ओ आर वाई एच कौन से ऑप्शन में आ रहा है? सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में आ रहा है, देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना दोस्तों? I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। देखिए क्या कह रहा है कि एक टोकरी आम से भरी जा रही है, टोकरी में आमों की संख्या प्रत्येक मिनट में क्या हो जाती है आपकी? दोगुनी हो जाती है। टोकरी में आमों की संख्या प्रत्येक मिनट में दोगुनी हो जाती है। यदि टोकरी आधे घंटे में पूरी भर जाती है तो वह टोकरी आधी कब भरी होगी? देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं यहाँ पर कितने लोग सही जवाब देते हैं इसका। लॉजिकल क्वेश्चन है और बिना सॉल्व किए आप इसको लगा सकते हैं, यानी कि आपको ज़्यादा कुछ इसमें करने की ज़रूरत भी नहीं है। चलिए ध्यान से समझिएगा, एक टोकरी जो है आम से भरी जा रही है, आम से भरी जा रही है ना, और टोकरी में आमों की संख्या प्रत्येक मिनट में क्या हो जाती है? दुगनी हो जाती है। यदि टोकरी आधे घंटे में पूरी भर जाती है तो वह टोकरी आधी कब भरी होगी? अब एक बात बताओ, एक मिनट में क्या हो जा रहा है? प्रत्येक मिनट में दुगनी भर जाती है। तो एक बात बताओ, आधे घंटे में पूरी यानी कि तीस मिनट में क्या हो रहा है? तीस मिनट में पूरी भर जा रही है, पूरी भर जा रही है, तो आधी कब भरेगी? उनतीसवें मिनट में भरेगी कि नहीं भरेगी? क्यों हम बोले उनतीसवें मिनट भरेगी? उनतीसवें मिनट में आधी क्यों भरेगी? क्योंकि हमें पता है कि हर एक मिनट में दुगनी हो जा रही है, दोगुनी हो जा रही है ना। अगर एक मिनट में आपका दोगुनी हो जा रहा है तो बताइए सर उनतीस मिनट में आधी है तो जैसे एक मिनट आपका, जैसे एक मिनट और आएगा तो आधी का क्या हो जाएगा? पूरा हो जाएगा ना। उनतीस एक कितना हो जाएगा? तीस। तीस मिनट देखिए यहाँ पर पूरा दिया गया है, तो यहाँ पर उनतीस मिनट यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन डी पर दोस्तों हम लोग क्या कर देंगे? टिक कर देंगे। समझ में आ गया ना? तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। बहुत ज़्यादा इसमें आपको ताम झाम नहीं करना था, बहुत ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना था। क्लियर है? चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा।
प्रश्न चिन्ह के स्थान पर आने वाले विकल्प का चयन करना आपको। ये जो क्वेश्चन मार्क है इसके प्लेस पर बताइए क्या आ सकता है। बी टू है, ई फोर है, एच सिक्स है, एच थ्री है, के फाइव है, क्वेश्चन मार्क है, एन फाइव है, क्यू नाइन है, टी फोर है। देखते हैं कितने लोग यहाँ पर सही जवाब दे रहे हैं। जवाब यहाँ पर सबके दिखाई पड़ रहे हैं। चलिए चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, फटाफट जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, चलिए फोर्टीन की देखिए बात करते हैं तो बी, बी का कोड कितना होता है सर? बी के बाद ई आ रहा है, ई के बाद एच आ रहा है। तो ध्यान से देखो, बी का मतलब होता है आपका दो, दो तीन पाँच तीन आठ, यानी कि प्लस तीन प्लस तीन हुआ है। और यहाँ पर देखो एन और क्यू और टी में एन का कोड कितना होता है चौदह, तीन सत्रह, सत्रह और तीन आपका बीस, तो प्लस तीन प्लस तीन यहाँ भी हुआ, प्लस तीन प्लस तीन यहाँ हुआ, तो यहाँ पर भी एच के आपका क्या हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा। तो एच का कोड होता है आठ, एच का कोड कितना होता है आठ, आठ प्लस तीन करेंगे तो आपका के आ गया। के में प्लस तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, के में प्लस तीन करने पे आपका आ जाएगा एन, एन आएगा ना। एक तो क्लियर होगा एन वाला होगा, और एन के साथ सिर्फ आठ ही है, तो यहाँ पर हम लोग कोई और देखेंगे नहीं ऑप्शन, ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर क्या कर देंगे, करेक्ट कर देंगे। इसके अलावा यहाँ पर देखो आठ कैसे आया, देखिए दो दूना चार, दो तिहाई छः और पाँच चार नौ, नौ और चौदह है। तो यहाँ पर थोड़ा सा लोगों को डाउट हो रहा होगा कि कैसे यहाँ पर हुआ। तो यहाँ पर देखिए क्या किया गया है, सिंपल सा मैं आपको लॉजिक बताता हूँ। यहाँ पर जैसे आपका दो है, उसके बाद क्या आपका है चार है, दो है, फिर आपका चार है, फिर आपका छः है, यानी कि दो है, फिर आपका चार है, फिर आपका छः है। दो के बाद चार आया और चार और दो मिलके आपका क्या हो जा रहा है, छः हो जा रहा है। इसी तरह पाँच के बाद नौ है तो पाँच और नौ मिलके कितना हो जा रहा है आपका, चौदह हो जा रहा है। तो तीन और पाँच है तो तीन और पाँच मिलके कितना हो जाएगा आपका, आठ हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर आठ इस तरह से आया हुआ है। तो ऑप्शन जो इसका ए है इस हिसाब से यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपसे यहाँ पर कह रहा है कि ए बी सी डी और ई पाँच लड़के हैं, ए बी की अपेक्षा छोटा है परंतु ई से बड़ा है, सी सबसे बड़ा है, यदि डी बी से कुछ छोटा है और ए से कुछ बड़ा हो तो बताइए सबसे छोटा लड़का कौन है। आपके सामने ऑप्शन है डी, बी, ई और ए, चार ऑप्शन दिए गए हैं। समय आपके पास है तीस सेकंड से ज़्यादा किसी भी क्वेश्चन में समय मत लगाया करिए, तो तीस सेकंड का आपके पास समय है, फटाफट जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा आपको लॉजिक लगाना है, आपका समझ में आ जाएगा। चलिए यहाँ पर जवाब धीरे धीरे आने शुरू हो गए हैं। हम्म, ए बी सी डी और ई पांच लड़के हैं, ए जो है और बी की अपेक्षा छोटा है परंतु ई से बड़ा है, तो ज़्यादातर लोग यहाँ पर जवाब देखिए आ रहे हैं। चलिए यहाँ पर सबसे बड़ा छोटा पूछ रहा है, सबसे बड़ा छो-, छोड़िए सबसे छोटा यहाँ पर, जी हाँ कुछ लोग यहाँ पर बी बोल रहे हैं यानी कि ई हो सकता है। देखिए कैसे होगा, ए बी सी डी और ई पांच लड़के हैं, देखो पांच लड़के हैं यहाँ पर, ए बी की अपेक्षा छोटा है, यानी जो ए है वो बी से छोटा है, यानी कि बी सबसे बड़ा हो गया। क्लियर है। उसके बाद परंतु ई से बड़ा है, ई से बड़ा है, यानी कि ई से बड़ा हो गया। क्लियर है। तो एक तो इक्वेशन आपका ये फर्स्ट ये बन गया। फिर यहाँ पर कह रहा है सी सबसे बड़ा है, अब सी सबसे बड़ा है ये आपका कह रहा है, और इसको छोड़ दो अभी। फिर कह रहा है यदि डी बी से कुछ छोटा है, डी जो है देखो ध्यान से, डी जो है बी से कुछ छोटा आपका डी है और ए से कुछ बड़ा है, यानी कि ए से कुछ बड़ा हो गया, इक्वेशन टू हो गया। क्लियर है। तो अगर इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन टू को देखें तो हम एक हमारा इक्वेशन बनेगा बी बड़ा हो जाएगा किससे, डी से, और डी से डी से बड़ा और डी से बड़ा हो जाएगा ए से, और ए से बड़ा हो जाएगा आपका ई हो जाएगा। और यहाँ पर एक लाइन लिखी थी सी सबसे बड़ा है, यानी कि इन सबसे बड़ा आपका क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर है। तो यहाँ पर हमें पता चल गया सी सबसे बड़ा है और सबसे छोटा लड़का कौन है, सबसे छोटा आपका लास्ट में ई आ रहा है ना, तो सबसे छोटा लड़का कौन हो जाएगा आपका, ई हो जाएगा। तो बताइए क्या इस क्वेश्चन में कुछ भी डाउट था, समझ में आ गया ना? समझ में आ रहा तो यस यस करते चलो और लाइक करते हुए चलो वीडियो को। क्लियर है। चलिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि भाई यदि माइनस का अर्थ है भाग, भाग का अर्थ है गुणा, सॉरी प्लस का अर्थ है गुणा और भाग का अर्थ है घटाना और गुणे का अर्थ है जोड़, तो बताइए इसका मान क्या होगा। सिंपल सा क्वेश्चन आपका लिखा है पच्चीस माइनस पाँच प्लस छः भागे चार गुणा छः, ये तो लिखा गया है ना। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, देखिए सिंपल सा है, कुछ करना नहीं है, माइनस है प्लस है भाग है गुणा है, और जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है, तो कुछ नहीं है। देखिए माइनस का अर्थ क्या है आपका, भाग है, तो यहाँ पर पच्चीस भागे क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, और प्लस का अर्थ देखिए गुणा है तो गुणे कितना हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा, और भाग का अर्थ घटाव है तो माइनस कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, और गुणे का अर्थ जोड़ है तो प्लस कितना हो जाएगा आपका, छः हो जाएगा। यही तो होगा ना। अब पच्चीस माइनस पाँच प्लस इतना लिखा गया है तो पच्चीस भागे पाँच कितना हो जाएगा, पाँच पचास पच्चीस, और गुणे छः माइनस चार प्लस कितना आपका छः है, तो पाँच छः का कितना हो जाएगा आपका, तीस माइनस चार प्लस छः है। अब तीस और छः छत्तीस, छत्तीस में से चार घटा दो कितना आ जाएगा आपका, बत्तीस ही तो आएगा ना। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे थे बत्तीस, ऑप्शन नंबर सी, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे। तो बताइए सर बत्तीस यहाँ पर करेक्ट हो गया ना, ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बताइए समझ में आ गया ना दोस्तों। चलिए I hope समझ में आ गया होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा, उसी तरह का क्वेश्चन है, फटाफट आप लोग जवाब देने की कोशिश कीजिए कि भैया अगर गुणे का अर्थ भाग है, भाग का अर्थ जोड़ है, माइनस का अर्थ गुणा है और प्लस का अर्थ घटाव है, तो इसका मान निकालना है। चार ऑप्शन आपके सामने दिया है, चौदह माइनस छः भागे अट्ठारह और ये आपका गुणे सात है, इन सब का गुणा सात दिया गया है तो सत्रह दिया गया, माफ़ कीजिएगा, तो आपको इसका मान निकालना है।
चलिए पूरा ब्रैकेट लगा दिया है, इस चीज़ पर भी आप लोग ध्यान दीजिएगा, तब आपको क्वेश्चन को हल करना अच्छे से। चलिए जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हुआ है, काफ़ी फास्ट है यहाँ पर लड़के। तो देखिए चौदह माइनस छः है, यही तो है ना, तो चौदह माइनस है ना, तो माइनस का मतलब क्या है, देखिए ध्यान से, माइनस का अर्थ है गुणा, तो चौदह गुणे छः हो जाएगा। भाग का मतलब क्या है सर आपका, भाग का अर्थ है जोड़, तो प्लस आपका हो जाएगा अट्ठारह। और गुणे का मतलब क्या है आपका भाग है, यानी कि पूरे का भाग कितना हो जाएगा, क्योंकि ब्रैकेट लगेगा तो पूरे का भाग हो जाएगा। तो चौदह छक्का चौरासी, चौरासी और अट्ठारह कितना हो जाएगा सर आपका एक सौ दो, चौरासी अट्ठारह कितना होता है सर आपका एक सौ दो होता है, बटे कितना आपका सत्रह है, सत्रह गुणे से भाग दो सत्रह छक्का कितना हो जाएगा एक सौ दो, यानी कि आपका जो करेक्ट आंसर है कितना आ जाएगा छः आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना, ढेर सारे क्वेश्चन अभी करने हैं, तो जल्दी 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 लाइक करते हुए चलो, वीडियो को शेयर करते हुए चलो अपने सभी दोस्तों के साथ। क्लियर है? और अकेडमी प्लस पर आने के लिए बोलो, क्योंकि वहाँ पर मैं लगातार आपके लिए लाइव पढ़ा रहा हूँ। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए क्या कह रहा है यहाँ पर, क्या कह रहा है सर कि निर्देश दिया गया है कि प्रश्न संख्या 18 से 20, इसके लिए निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित में से एक शब्द के चार और, और शब्द दिए हैं और दिए गए शब्द के वर्डों के प्रयोग से उनमें कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है। आपके सामने चार ऑप्शन थे, ये तो बहुत आसान है, I M P E R I S H A B L E, इससे कौन सा नहीं बना सकता है। तो ये तो मैं बता देता हूँ, देखिए जैसे जवाब भी आना शुरू हो गया, पर्सन, देखो P E R S O N, देखो पी ई आर बन सकता है, यस है, ओ, ओ कहाँ पर है, ओ कहीं पर है ही नहीं, तो पहला ही आपका नहीं बना सकता है। देखिए पर्सन शब्द ही नहीं बना सकते, तो बहुत आसान था। तो ऑप्शन नंबर जिसका फर्स्ट है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, इसमें तो कुछ करना भी नहीं था। इसी तरह आपका उन्नीसवां देखो क्या कह रहा है आपका, ये पी ई परपेंडिकुलरिटी दिया गया है, तो यहाँ पर क्या है भाई, टिपिकल, टिपिकल को ध्यान से देखो, T Y P I C A L, तो टी है, वाई है, इसके अलावा पी है, यहाँ पर आई है, सी है, ए है, और आपका यल कहीं पर है, यल भी है, तो टिपिकल बन जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखो डिक्शनरी, डिक्शनरी की बात करते हैं, देखो डिक्शनरी डी आई सी हो गया, टी हो गया, आई ओ यानी आर वाई लिखा है ना, तो आई तो है लेकिन ओ देखिए कहीं पर है, इस पूरे वर्ड में कहीं पर भी ओ है, ओ तो नहीं है ना, तो इसलिए हम लोग डिक्शनरी वाला जो है आपका शब्द है ऑप्शन नंबर भी जो इसका बी है वो हम लोग यहाँ पर नहीं बना सकते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर आराम से हम लोग कह सकते हैं डिक्शनरी शब्द आपका यहाँ पर नहीं बन सकता है। चलिए क्लियर है? तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था। और इसी तरह एक क्वेश्चन और यहाँ पर दिया गया, इसको भी जल्दी से देख लेते हैं कि नेचुरलाइजेशन, नेचुरलाइजेशन दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए nation, N A T I O N, nation आपका आराम से बन सकता है, एन ए टी है, आई भी है, और यहाँ पर टी आई ओ एन तो आपका दिया ही है, तो ये तो बन जाएगा। रूरल की बात करते हैं, देखिए ध्यान से, आर यू आर ए एल, देखो आर यू आर ए, देखो आर है, यू है, आर ए है, देखो आर दो बार नहीं दिया गया ना, यहाँ पर देखो दो बार आर आया लेकिन आर यहाँ पर दो बार नहीं दिया गया, तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर जो आपका नहीं बन सकता है। देखो कभी कभी क्वेश्चन को पढ़ लिया करो ना, यहाँ पर ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि एक शब्द को दो बार नहीं दोहराया जा सकता। कभी कभी क्वेश्चन में क्या क्या लिखा रहता है कि एक शब्द की आवृत्ति आप कितनी बार भी कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो अगर आर की आवृत्ति नहीं कर सकते कितनी बार, तो यहाँ पर रूरल आपका नहीं बन सकता है। तो ये तो आसान से क्वेश्चन होते हैं, फ्री के आपको नंबर दे करके जाते हैं, आपको कुछ करना भी नहीं होता है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई इस प्रश्न में चार संख्या युग्म दिए गए हैं, जिनमें से कोई तीन किसी प्रकार समान है, अतः उनका एक समूह बनता है। उस संख्या युग्म को चुनिए जो समूह में नहीं आता है। ध्यान से देखो भाई, छियानवे का संबंध दिया गया किससे सर? इकतीस से। इक्यावन का संबंध दिया गया आपका सोलह से, पचहत्तर का संबंध दिया गया आपका चौबीस से, और निन्यानवे का संबंध दिया गया आपका चौंतीस से। तो बताइए कौन सा नहीं बनेगा? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, कोशिश करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। कुछ इसमें करना नहीं है, कुछ भी नहीं करना है इसमें। देखिए पहले ऑप्शन देखो, जवाब देखिए आना शुरू हो गया है, कुछ लोग जवाब दे रहे हैं। पहला ऑप्शन देखो छियानवे इकतीस है, छियानवे है और आपका क्या है इकतीस है। तो यहाँ पर ये लास्ट वाला नंबर उठाओ इकतीस, तो इकतीस गुणे तीन करो कितना हो जाएगा तिरानवे, और तिरानवे में अगर हम लोग तीन जोड़ दे तो कितना आ जाएगा आपका छियानवे आ जाएगा। इसी तरह इसको उठाओ इक्यावन, तो सोलह गुणे तीन करो तो सोलह तीन कितना होता है आपका अड़तालीस, अड़तालीस में तीन जोड़ दो तो आपका आ जाएगा इक्यावन आ जाएगा। इसको उठाओ सर, चौबीस गुणे तीन करो कितना आता है चौबीस तिया बहत्तर, और बहत्तर में तीन जोड़ दो कितना आ जाएगा आपका पचहत्तर आ जाएगा। तो यहाँ तक ये तीनों तो फॉलो कर रहे हैं, यानी कि आपका डी वाला नहीं होगा। क्यों नहीं कर रहे ये भी देख लो भाई, चौंतीस गुणे तीन करो और प्लस कितना कर देना आपको तीन करना है, तो चौंतीस तीन है एक सौ दो, एक सौ दो और तीन एक सौ पाँच हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर कितना दिया गया निन्यानवे दिया गया है, इसलिए आपका जो डी वाला ऑप्शन है आपका नहीं होगा। सिंपल सा था ना सर, तो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों, तो ऑप्शन डी पर टिक कर देंगे। बताइए कोई डाउट है इस क्वेश्चन में? डाउट हो तो बता दो, फिर से रिपीट कर दूंगा, अदरवाइज मैं तो फिर अगले क्वेश्चन पर जाऊंगा। बहुत आसान सा था। अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई अगर पश्चिम का संबंध उत्तर पूर्व से है तो दक्षिण का संबंध किससे होगा। डायरेक्शन अगर आपको अच्छे से आता है तो इस क्वेश्चन को तो आप डेफिनेटली बिल्कुल करेक्ट करके आओगे। कुछ नहीं करना है इस क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं करना है, नहीं कुछ भी तो करना ही पड़ेगा, लेकिन वो ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, आप ये समझ सकते हो। जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया, तो काफ़ी सही जवाब आ रहा है। तो देखिए ये आपका ईस्ट होता है, ये आपका वेस्ट होता है, ईस्ट वेस्ट, और ये ऊपर वाला आपका नॉर्थ होता है, ये आपका क्या होता है साउथ होता है। ये तो होता है ना sir east west north and south, यही तो है ना सर आपका। तो हमें पता है कि यहाँ पर कह रहा है कि पश्चिम को उत्तर पूर्व कहा गया है। गफ्फार खान जी यहाँ पर ज्वाइन कर चुके हैं, तो भाई वेलकम. चलिए तो यहाँ पर ये आपको पता है कि पश्चिम का संबंध किससे है सर आपका उत्तर पूर्व से है। तो पश्चिम आपका यही तो है ना वेस्ट, वेस्ट का संबंध किससे दिया गया उत्तर पूर्व से दिया गया। उत्तर पूर्व का मतलब क्या होता है देखो, उत्तर पूर्व यानी कि इससे दिया गया है, यानी कि देखो ध्यान से ये आपका घड़ी की दिशा में 135 डिग्री घूम गया है, यही तो है ना। तो हमसे जो पूछा जाए दक्षिण, तो दक्षिण भी आपका 135 घूम जाएगा, तो दक्षिण आपका ये है ना, तो दक्षिण को 135 घुमा तो आपका ये 90 और 35 जो घूम करके इधर ही तो आएगा, तो यहाँ पर नॉर्थ और वेस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर आपका नॉर्थ वेस्ट, यानी कि आपका दक्षिण पश्चिम। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए इस क्वेश्चन में क्या किसी को डाउट है, क्या कोई भी डाउट है इस क्वेश्चन को लेकर के? दक्षिण पश्चिम कैसे आया? क्लियर है? क्लियर है तो यार यस करके चलते रहिएगा जितने भी लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं। चलिए बहुत अच्छी बात है, आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखना क्या कह रहा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देने की कोशिश कीजिएगा कि भैया इस प्रश्न में चार शब्द दिए गए हैं, तो यहाँ पर बताना है कौन सा आपका अलग है। ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन आप लोग बता सकते हो, इसमें तो कुछ करना भी नहीं है आप सभी को। चलिए मई, आपको पता है मई कितने का महीना होता है? बिल्कुल सही बात है सर, मई जो होता है आपका, देखो मई आपका इकतीस का महीना होता है, जुलाई आपका इकतीस का महीना होता है, अगस्त आपका इकतीस का महीना होता है, लेकिन जून जो आता है आपका तीस का महीना होता है, इसलिए आपका जो आपका जून है ये आपका डिफरेंट हो जाएगा। तो हम लोग किस पे, ऑप्शन नंबर बी पर टिक कर देंगे। तो यहाँ पर जितने भी लोग जवाब दे रहे हैं ऑप्शन नंबर बी, वो लोग यहाँ पर क्या हो जाएंगे, बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। क्लियर है? चलिए क्लियर, क्रिस्टल क्लियर है। जवाब देते हुए चलो यार, तभी तो मजा आएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बराबर संख्या में घोड़ों और मोरों के एक झुंड में पैरों की संख्या सिरों की संख्या के दोगुने से सोलह अधिक है, तो बताइए इस झुंड में कुल कितने घोड़े हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। छः, आठ, दस और बारह, चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो आप लोग चाहे तो ऑप्शन के हिसाब से लगा सकते हो या किसी भी हिसाब से लगा सकते हो। कोशिश कीजिए, बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। और जवाब देखिए यहाँ पर आना शुरू हो गया है। तो भाई बराबर संख्या में घोड़ों और मोरों के एक झुंड में पैरों की संख्या सिरों की संख्या के दो गुने से क्या है भाई, चार अधिक है। तो समझो बराबर संख्या में घोड़ है और मोरे हैं, यानी कि घोड़े हैं और मोर, मोर जो है बराबर संख्या में, तो घोड़ों की संख्या कितनी है सर, अगर हम मान लें यक्स, तो मोरों की संख्या कितनी हो जाएगी, मोरों की संख्या भी आपकी कितनी हो जाएगी, यक्स हो जाएगी। अब कह रहा है कि यहाँ पर कि एक झुंड में पैरों की संख्या जो है सिरों की संख्या के दो गुने से सोलह अधिक है, यानी कि पैरों की संख्या, अब पैरों की संख्या निकालो, सबके पैरों की संख्या कितनी हो जाएगी, घोड़े के चार पैर होते हैं तो यहाँ पर चार यक्स, और मोर के दो पैर होते हैं यानी कि दो यक्स, तो यानी कि पैरों की संख्या कितनी हो जाएगी, छः यक्स हो जाएगी, छः यक्स ही तो होगी। और सिरों की संख्या तो यक्स प्लस यक्स ही होगी, इससे ज़्यादा तो होता नहीं है, तो सिरों की संख्या कितनी हो जाएगी, दो यक्स हो जाएगी। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो पैरों की संख्या यानी कि जो ये छः यक्स है, ये सिरों की संख्या के दोगुने, सिरों की संख्या दोगुना करो तो दो यक्स का कितना गुना कर दोगे, दो गुना कर दोगे, इससे सोलह अधिक है। इसी को हल कर लो, छः यक्स और दो दूनी चार यक्स, इसको इधर ले आओगे तो कितना आ जाएगा, छः में से चार गया, दो यक्स बराबर कितना आ जाएगा आपका सोलह। तो यहाँ से अगर यक्स की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी आ जाएगी, आठ आ जाएगी। कितनी आ जाएगी सर आपकी, आठ आ जाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर जो इसका सी है आठ, ये करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए इस क्वेश्चन में क्या किसी को कोई भी डाउट है, बताइए। I hope कोई डाउट नहीं होना चाहिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन था। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या कह रहा है। ये इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी करवा चुका हूं मैं आप सभी को कि कितने समय में एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को, देखिए ध्यान से, कितने समय में एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में तीन फीट चढ़ता है और तुरंत दो फीट नीचे गिर जाता है।
बताइए सर, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, सभी लोग जवाब देते हुए चलेंगे। कितने समय में एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह तीन सेकंड में, एक सेकंड में तीन फीट चढ़ता है और तुरंत दो फीट नीचे, यानी कि अगले सेकंड में दो फीट नीचे गिर जाता है। ये क्वेश्चन इस टाइप का क्वेश्चन पहले भी हो चुका है और बहुत ही आसान क्वेश्चन होता है और जवाब दीजिए सभी लोग। तो यहाँ पर देखिए जवाब आ गया है साठ सेकंड जवाब आ रहा है, तो बिल्कुल सही बात है सर, साठ कैसे होगा, साठ हो सकता है नहीं हो सकता ये भी देख लो, साठ हो भी सकता नहीं भी हो सकता, पहले समझ लो भाई साठ कैसे होगा। यहाँ पर देखो एक सेकंड में तीन फीट चढ़ता है, यानी कि एक सेकंड में तीन फीट चढ़ता है, फिर अगले सेकंड में दो फीट नीचे आ जाता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि दो सेकंड में, दो सेकंड में वो कितना चढ़ रहा है, एक ही फीट तो चढ़ेगा, बताइए दो सेकंड में कितना चढ़ेगा, एक फीट चढ़ेगा। अब एक बात तो दो सेकंड में वो एक फीट चढ़ रहा है, समझना ध्यान से क्वेश्चन को, हमको साठ फीट तक पहुंचना है, साठ फीट तक पहुंचना है ना। अब एक बात बताओ, हम पूरे साठ तक नहीं जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे, क्योंकि वो पहले सेकंड में तीन फीट ऊपर चढ़ रहा है ना, तो तीन फीट घटा दो, पहले साठ में तीन घटाओ, सत्तावन फीट तक जाना है हमको, तो सत्तावन फीट जाने में वो कितना सेकंड लेगा, समझो सर सत्तावन सेकंड में जाने में वो कितना समय लेगा, सत्तावन फीट। अब मुझे पता है कि दो सेकंड में वो एक फीट चढ़ रहा है, दो सेकंड में कितना चढ़ रहा है सर, एक फीट चढ़ रहा है, तो हम लोग कह सकते हैं दो सेकंड में एक फीट चढ़ रहा है, तो हमें सत्तावन सेकंड में कितना फीट चढ़ेगा, सत्तावन सेकंड में वो सत्तावन फीट चढ़ेगा। क्लियर है, सत्तावन सेकंड में वो सत्तावन फीट चढ़ेगा। लेकिन एक बात बताओ, जैसे ही वो अट्ठावनवें सेकंड में आएगा, जैसे ही वो अट्ठानवे सेकंड में आएगा, तो मुझे पता है कि अगले सेकंड में वो तीन फीट चढ़ जाता है, तीन फीट चढ़ जाता है ना, तो सत्तावन प्लस कितना हो जाएगा सर, तीन हो जाएगा, और सत्तावन तीन कितना हो जाएगा आपका, साठ हो जाएगा। तो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा सर, ये क्वेश्चन आपका दिया ही इसलिए आता है, लोग यहाँ पर साठ फीट साठ सेकंड लगा के आ जाते हैं, लेकिन साठ सेकंड आपका वहीं पर गलत हो जाता है, यहाँ पर अट्ठावन सेकंड होगा, क्योंकि एक सेकंड में वो तीन चढ़ता है दो उतरता है, या समझो एक सेकंड, यहाँ पर एक ही सेकंड होगा क्योंकि वो एक ही सेकंड में दिया जाता है, इसलिए यहाँ पर एक सेकंड होगा। तो एक सेकंड में वो पहले तीन चढ़ता है फिर दो गिरता है, यानी कि एक ही सेकंड में दो चीज़ें हो रही हैं, साठ चढ़, तीन चढ़ रहा है दो उतर रहा है, पहले तीन चढ़ रहा है ना, ये तो है नहीं कि पहले दो उतरता है फिर तीन चढ़ता है, पहले तीन चढ़ रहा है तो पहले हम प्लस वाली वैल्यू को लेंगे। और यहाँ पर कह रहा है कितने समय में, यानी कि वो अट्ठानवे सेकंड में पहुंच जाएगा। अब जैसे ही वो अगले सेकंड में आता है वो तीन फीट दो फीट फिर से नीचे आ जाएगा, उसकी बात अलग है, लेकिन साठ फीट पहुंचने में जो सबसे फर्स्ट टाइम साठ फीट को अचीव कर रहा है वो अट्ठानवे सेकंड में तो कर रहा है। क्लियर है? इस क्वेश्चन में किसी को डाउट तो नहीं है? कोई भी डाउट हो तो यार फटाक से कमेंट कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, रिपीट करके देखिएगा, मैं आपको फिर से रिपीट कर दूंगा। बताइए सर। चलिए I hope clear हो गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है कि भाई तीन घंटियां क्रमशः नौ, बारह और पंद्रह मिनट के अंतराल से बजती हैं। छः बजे पूर्वाह्न सात सात बजने के पश्चात वे तीनों एक साथ फिर कब बजेंगी? ध्यान से देखिए क्वेश्चन को, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। तीन घंटियां हैं जो कि नौ, बारह और पंद्रह मिनट के अंतराल से बजती हैं। तो कह रहा है कि छः बजे पूर्वाह्न सात सात बजने के पश्चात वो तीनों एक साथ फिर कब बजेंगी? चलिए फटाक से जवाब दीजिए सभी लोग।
जवाब दीजिए, यहाँ पर आना शुरू हो गया है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन, देखो कुछ नहीं करना होता इस क्वेश्चन में। पहले तो जितने मिनट के अंतराल पे वो बजती हैं उनका हम लोग निकाल लेते हैं क्या एलसीएम। तो नौ, बारह और पंद्रह का एलसीएम निकाल लो सर, कितना आ जाएगा देखिए, तीन त्रिक का नौ, तीन चौका बारह, तीन पचे पंद्रह, और आगे तो कटेगा नहीं, तीन से कट जाएगा, लेकिन सारे की सारे आपकी एक दूसरे से कटने वाली संख्या है नहीं। तो तीन त्रिक का नौ, नौ चौका छत्तीस, छत्तीस और पंचे एक सौ अस्सी, यानी कि एक सौ अस्सी मिनट आ जाएगा। यही तो आ जाएगा ना। एक सौ अस्सी मिनट का मतलब होता है कितना, तीन घंटा होता है। कितना होता है सर आपका, तीन घंटा होता है। यानी कि अगर वो छः बजे चली हैं, बजी हैं, तो अगली बार कब बजेंगे, तीन घंटे बाद बजेंगे। यानी कि छः में तीन जोड़ दो कितना आ जाएगा, नौ बजे। तो अगली बार वो कब बजेंगे दोस्तों आपकी, नौ बजे एक साथ बजेंगे। तो यहाँ पर देखिए कितना आसान सा क्वेश्चन था, तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए I hope clear हो गया होगा। अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है कि एक व्यक्ति प्रातः सूर्य की ओर मुख करके सड़क पर चलना शुरू करता है। तीन किलोमीटर बाद चलने के बाद वह अपनी बाईं ओर मुड़ करके चलता है, फिर तीन किलोमीटर चलने के बाद वह अपनी दाईं ओर मुड़कर चलता है। अब वह किस दिशा की ओर चल रहा है? समझिएगा इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है। मैंने आपको पहले बताया, पहले आप लोग आंसर देने की कोशिश किया करिए, आंसर दोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। चलिए तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति ने प्रातः सूर्य की ओर मुख करके सड़क पर चलना शुरू किया है। तीन किलोमीटर चलने के बाद वह अपनी बाईं ओर मुड़ करके चलता है, फिर तीस तीन किलोमीटर चलने के बाद अपनी दाईं ओर मुड़ मुड़कर चलता है। वो अपनी किस दिशा की ओर चल रहा है? तो समझो भाई, दिशा में आपको क्या होता है, आपको पता होना चाहिए ये आपका ईस्ट होता है एंड दिस इज वेस्ट, और ये आपका क्या होता है, नॉर्थ होता है एंड इसका ना साउथ, ये साउथ होता है। कह रहा सूर्य की ओर, अब देखो सूर्य का मतलब क्या है, पूर्व, पूरब की ओर तो सूर्य चलता है ना, सूर्य निकलता है ना, तो प्रातः है तो सूर्य की ओर मुख करके चल रहा है, तो चलो ठीक है, ये बंदा इधर चलना स्टार्ट कर दिया सूर्य की ओर। उसके बाद तीन किलोमीटर चलने के बाद बाईं ओर मुड़ जाता है। तीन किलोमीटर चलने के बाद बाईं ओर मुड़ने का मतलब क्या है, नीचे आएगा तो दायां हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो बायां हो जाएगा। और चलने के बाद तीन किलोमीटर चलने के बाद दाईं बाईं ओर मुड़ जाता है, फिर तीन किलोमीटर चलने के बाद दाईं ओर, यानी कि फिर से तीन चला और फिर कितना चलता है, फिर दाईं ओर मुड़ जाता है। अब इधर जा रहा है तो दायां आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो ये हो गया। तो फिर कह रहा है कि अब वह किस दिशा की ओर चल रहा है, तो बताइए ये कौन सी दिशा है, आराम से बता सकते हैं, बिल्कुल सही बात है। ये फिर से आपकी यही ईस्ट वाली दिशा आ जाएगी, यानी कि पूर्व वाली दिशा आ जाएगी। तो फिर से वो कौन सी दिशा में चल रहा है, ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, पूर्व दिशा की ओर चल रहा है। तो बताइए क्वेश्चन समझ में आ गया ना। दिशा वाला क्वेश्चन तो आपके लिए बहुत आसान होता है, कुछ करना भी नहीं होता है। क्लियर है क्वेश्चन? फटाक से जितने, जितने लोग यहाँ पर जुड़े हुए यार कमेंट करके बताते हुए चलो, समझ में आया नहीं समझ में आएगा। जी हाँ, सबको समझ में आ रहा तो अच्छी बात है। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि भाई आशीष दस दिन पहले मंदिर गया था, ये वह मंदिर केवल मंगलवार को जाता है। तो एक चीज़ क्लियर हो गया कि दस दिन पहले मंगलवार था। आज सप्ताह का कौन सा दिन है? चलिए फटाक से जवाब दीजिए, बुधवार, शुक्रवार, सोमवार या रविवार, क्या हो सकता है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, सभी लोग जवाब देंगे तो अच्छा लगेगा। दस दिन पहले मंदिर गया था, वह मंदिर केवल मंगलवार को जाता है। आज सप्ताह का बताइए कौन सा दिन होगा?
चलिए ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन में क्या हो सकता है। देखो दस दिन पहले वो मंदिर गया था ना, तो इसका मतलब क्या है कि आज से दस दिन पहले क्या था, मंगलवार था, ट्यूसडे था। तो दस दिन, दस में सात दिन और इधर चले आओ, यानी कि आज से तीन दिन पहले, आज से तीन दिन पहले फिर से क्या होगा आपका, मंगलवार होगा। क्यों होगा मंगलवार? क्योंकि भैया हर सात दिन बाद रिपीट होता है, वही सेम चीज़ रिपीट होता है। तो अगर दस दिन पहले मंगलवार था तो तीन दिन पहले भी आपका मंगलवार रहा होगा। अगर तीन दिन पहले आपका मंगलवार था तो आज का कौन सा दिन होगा, तो मंगलवार में आप लोग तीन दिन ऐड कर दो, मंगलवार में तीन दिन ऐड करो भैया, बुधवार, शुक्रवार और शनिवार। तो यहाँ पर आराम से हम लोग बोल सकते हैं, बुध सॉरी मंगलवार में तीन दिन ऐड करना है ना, तो बुध बृहस्पति भूल गए ना, बुधवार बृहस्पतिवार शुक्रवार। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शुक्रवार जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए कि इस, क्या इस क्वेश्चन में किसी को डाउट है? डाउट है तो भैया यस और नो करके बताते हुए चलो ना। चलिए क्लियर है, आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या कह रहा है कि निम्न श्रृंखला के विलुप्त पद का पता लगाएं। C D M N E F O P G H Q R question mark. बताइए क्वेश्चन मार्क जो है यहाँ पर क्या आ सकता है, जवाब दीजिए सभी लोग sir. C D M N है, ई एफ ओ पी है, जी एच क्यू आर है, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और आप लोग जवाब देंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है भाई, सी है, सी डी, देखो सी डी उसके बाद ई एफ आ गया, सिंपल सा है, उसके बाद जी एच आ गया, तो जी एच के बाद क्या आ जाएगा, आई जे आ जाएगा। और आई जे देखिए सिर्फ यहीं पर स्टार्ट हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर इसका जो फर्स्ट है करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा देख लो M N O P Q R, फिर आपका क्या आ जाएगा, एस टी आ जाएगा, तो आई जे एस टी, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है आई जे एस टी यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना सर? तो ऑप्शन नंबर जो इसका फर्स्ट है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या कह रहा है कि विलुप्त संख्या की पूर्ति करनी है, विलुप्त संख्या की पूर्ति करनी है यहाँ पर दस तीन छः पंद्रह आठ ग्यारह पंद्रह बारह नौ दस पंद्रह अट्ठारह सोलह और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क। तो बताइए यहाँ पर क्या हो सकता है, बताइए सर यहाँ पर इस क्वेश्चन मार्क के प्लेस पर क्या हो सकता है, जवाब दीजिए सभी लोग। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पर करना क्या था, कुछ करना नहीं है, इन सबको जोड़ो सर, दस तीन और छः को जोड़ो, दस और तीन और छः को जोड़ो कितना आ जाएगा, दस प्लस तीन प्लस छः, जो बाहर बाहर इनको जोड़ा तो दस तीन तेरह, तेरह छः कितना आ गया उन्नीस, और जो अंदर अंदर इनको जोड़ो पंद्रह आठ ग्यारह को जोड़ो, पंद्रह प्लस आठ प्लस ग्यारह, इनको जोड़ने पे कितना आ जाएगा पंद्रह आठ ग्यारह, और इनको सबको जोड़ो तो आपका आ जाएगा आठ पाँच तेरह एक चौदह, यानी कि चौंतीस आ जाएगा। और उन चौंतीस में से उन्नीस घटा दो तो चौंतीस में से उन्नीस घटाएंगे तो कितना आएगा आपका पंद्रह आएगा, आएगा ना। वही सेम चीज़ यहाँ भी करना है सर, नौ दस और बारह को जोड़ो, नौ दस बारह को जोड़ो सर, तो नौ प्लस दस प्लस बारह, इनको जोड़ने पे आपका कितना आ जाएगा सर? इकतीस आ जाएगा। देखो नौ दो ग्यारह, इकतीस आ गया ना, अंदर वाले जोड़ो अट्ठारह, पंद्रह और सोलह, इनको अगर जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा? उनचास आ जाएगा। उनचास में से इकतीस घटाइए सर, कितना आ जाएगा? नौ में से एक गया आठ, यानी कि अट्ठारह आ जाएगा। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अट्ठारह जो है आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए सर, समझ में आ गया ये क्वेश्चन? चलिए बहुत अच्छी बात है। आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है कि विलुप्त संख्या की पूर्ति करनी है आपको। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, 225, 7, 121, 11, एक सौ उनचास। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, इसमें तो कुछ करना भी नहीं है। ध्यान से देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा। 11 के बाद 121 है ना, तो 11 का वर्ग करने पे कितना आता है? 121 आता है। क्लियर है। 7 का वर्ग करने पे कितना आता है आपका? उनचास आता है। 7 का वर्ग कितना होता है आपका? उनचास होता है। तो कितने का वर्ग 125 होता है बताइए सर? कितने का वर्ग 125 होता है? 15 का। बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है, 15 का वर्ग जो होता है आपका 125 होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपसे यहाँ पर क्या कह रहा है। यहाँ पर निर्देश दिया गया है, आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति के दर्पण प्रतिबिंब होगी यदि यक्स वाई दर्पण की दिशा में रखा हो। देखो इसका दर्पण प्रतिबिंब बताना है, तो एक चीज पता है कि इसका दर्पण प्रतिबिंब, तो ये जो गोला है आपका क्या होगा? आगे ही होगा ना। जवाब सब लोग दीजिए, तो आगे होगा। तो आगे सिर्फ देखिए इसी में दिख रहा है ना, देखिए आगे तो है। अच्छा यहाँ पर एक एक्स वाई जो है इसकी दिशा में रखा है, तो समझो भाई इधर रखा है, इधर हमको देखना है। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है यही करेक्ट होगा। क्यों करेक्ट होगा? क्योंकि सर ये सामने होना चाहिए और सामने सिर्फ इसी ऑप्शन में है, और ये ऊपर है तो ऊपर ही होना चाहिए, और यहाँ पर नीचे दिया गया इसलिए ये नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? चलिए आई होप ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा। यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर 34 में भी शायद आपको दर्पण प्रतिबिंब भी बताना है। ये आपका प्रश्न आकृति दी गई है, इसका दर्पण प्रतिबिंब बताना है। देखिए बहुत आसान सा है, दर्पण प्रतिबिंब इसका कैसे बनेगा। वही सेम चीज़ है भाई, आपको पता है ना कि इस दर्पण प्रतिबिंब में क्या होगा कि अगर ये त्रिभुज इस साइड में है तो आपका ये त्रिभुज हमेशा इस साइड में ही बनेगा। क्लियर है, इसी साइड में तो बनेगा। तो अगर ये इस साइड में बन रहा है तो देखो ध्यान से, यही तो है, ये है। तो यहाँ पर देखो ना तो इसमें है, ना तो इसमें है, ना तो इसमें, किसी में भी ऐसा है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए है वही तो करेक्ट होगा दोस्तों। ये तो बहुत आसान सा था। तो यहाँ पर 34 में करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्योंकि इसी में ऐसा बनना और कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है सर। क्लियर है, तो ऑप्शन ए पर टिक कर देंगे, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से यहाँ पर क्या कह रहा है कि भैया दो भाइयों की आयु के बीच का अंतर उतना ही है जितना कि उनके माता पिता की आयु का अंतर है। बड़े भाई की आयु 25 वर्ष है, छोटे भाई के जन्म के समय उनकी माँ की आयु कितनी वर्ष? 32 वर्ष थी। यदि पिता की आयु माँ की आयु से 5 वर्ष अधिक है तो माता की वर्तमान आयु बताइए क्या होगी।
बताइए, आसान क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोग यहाँ पर लगा पाते हैं। पहले आप लोग जवाब देने की कोशिश किया करिए, उसके बाद मैं खुद आपको बताऊंगा। हर क्वेश्चन में आप लोग बहुत ज़्यादा ज़्यादा 20 से 25 सेकंड 30 सेकंड लिया करिए। देखिए ध्यान से इस क्वेश्चन में करना क्या है, कुछ करना नहीं है भाई। कह रहा है दो भाइयों की आयु के बीच का अंतर उतना ही है जितना कि उनके माता पिता की आयु का अंतर है। बड़े भाई की आयु कितनी है, 25 वर्ष है। तो बड़े भाई की एज कितनी दी गई है भाई, 25 वर्ष दी गई है। और छोटे भाई के जन्म के समय उसकी माँ की आयु कितनी थी, 32 वर्ष थी। यानी कि छोटे भाई का जब जन्म हुआ था उसकी माँ कितनी थी, 32 वर्ष थी। और यदि पिता की आयु माँ की आयु से 5 वर्ष अधिक है, यानी कि अगर देखो ध्यान समझो कि अगर जब उसका जन्म हुआ था माँ कितने वर्ष की थी, 32 वर्ष की थी, और पिता 5 वर्ष अधिक है तो पिता कितने का रहा होगा, 37 का रहा होगा। तो पिता और इनमें डिफरेंस कितना है, 5 वर्ष का डिफरेंस था। और दोनों भाइयों के बीच की आयु का अंतर उतना ही है जितना उनके माता पिता का है। अब एक बार बताओ, अगर बड़े भाई की आयु कितनी साल है, 25 साल है, तो छोटे भाई की एज कितनी होगी, 20 साल होगी। ये चीज़ क्लियर हो गया। वर्तमान एज निकल के आ गया, ये जब पैदा हुए थे तब की एज आ गया। अब माँ की वर्तमान एज कितनी होगी, अब बताओ छोटे भाई की एज कितनी आ गई आपकी, 20 साल आ गई। यानी कि 20 साल पहले जो माता की एज कितनी थी, 32 साल थी, तो वर्तमान एज कितनी हो जाएगी सर, 32 प्लस 20 हो जाएगा। कितना आ जाएगा सर, 32 और 20 आपका आ जाएगा 52 एज। देखिए थोड़ा सा नंबर्स के साथ खेलना था और आपका आंसर आपके सामने निकल करके आ गया। क्या करना, देखो समझो कि हमें कह रहा है कि दोनों भाइयों के बीच की आयु का अंतर उतना ही था जितना उनके माता पिता का था। तो अभी हमें अगर माता पिता का एज पता चला, कब का पता चला, मुझे पता चला कि जब छोटा भाई पैदा हुआ था, जब जन्म लिया था, तो उनकी माँ की एज कितनी थी, 32 साल थी, और पिता की आयु माँ की आयु से 5 वर्ष अधिक है। यानी कि अगर ये 32 की थी तो ये 37 की रहेंगे पिताजी, यानी कि 5 का डिफरेंस है। तो भैया यहाँ पर क्या कह रहा है, बड़े भाई की आयु कितनी, अभी वर्तमान एज कितनी है, बी पच्चीस है, तो छोटा भाई 20 कैसे होगा, क्योंकि यहाँ पर पहले लाइन लिखा गया है कि दोनों भाइयों की आयु के बीच का अंतर उतना ही है जितना उनके माता पिता की आयु का अंतर है। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर 25 माइनस बीस कर दिया तो आपका यहाँ पर 25 से 20 आ गया। तो छोटे भाई की एज कितनी है, 20 वर्ष है। अब 20 साल पहले यानी कि वो पैदा हुआ होगा, यानी कि माता की एज जब 32 थी तब वो पैदा हुआ था, तो माता की एज अब वर्तमान एज कितनी हो जाएगी, 32 में 20 जोड़ दो, क्योंकि ये 20 साल पहले की एज है ना, तो वर्तमान एज कितनी हो जाएगी आपकी, 52 वर्ष हो जाएगी। तो आपका ऑप्शन नंबर जो इसका आ, कौन सा है सर, आ, सी वाला है, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। तो ऑप्शन बी सी पर टिक कर देंगे और बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या कह रहा है कि कुछ पुस्तकें एक ही पंक्ति में लगी हैं, दाईं ओर से 19वीं पुस्तक और बाईं ओर से 30वीं पुस्तक। ध्यान से देखिएगा, कुछ पुस्त-, पुस्तकें यहाँ पर आ, क्या बोल रहा है कि एक पंक्ति में लगी हैं, दाईं ओर से 19वीं पुस्तक और बाईं ओर से 30वीं पुस्तक के बीच 10 पुस्तकें हैं और पुस्तकों की कुल संख्या 50 से अधिक है।
तो पुस्तकों की कुल संख्या ज्ञात करनी है। सिंपल सा भाई फंडा है कि कुछ पुस्तकें एक पंक्ति में लगी हैं, दाईं ओर से उन्नीसवीं और बाईं ओर से तीसवीं पुस्तक के बीच में। देखो दाईं ओर से इधर से उन्नीसवीं पुस्तक और इधर से तीसवीं पुस्तक के बीच में, इधर इनके बीच में दस पुस्तक है। क्लियर है? और पुस्तकों की कुल संख्या पचास से अधिक हो तो पता पचास से अधिक ही होगा, तो कुल संख्या की निकालनी है। तो उन्नीस पुस्तक ये हो गए, तीस पुस्तक हो गए, दस पुस्तक ये हो गए। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अगर इसमें हम क्या कर देंगे, उन्नीस प्लस तीस प्लस दस कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? उन्नीस, तीस दस चालीस, दस पचास, नौ उनसठ। तो ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए है उनसठ, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? आई होप क्लियर हो गया होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या कह रहा है कि छह व्यक्तियों वाले एक परिवार की औसत आयु कितनी है, पच्चीस वर्ष है। परिवार के पचास वर्ष की आयु के एक सदस्य के निधन के बाद परिवार की औसत आयु क्या होगी? देखो छह व्यक्तियों वाला एक परिवार है, उनकी औसत आयु कितनी है भैया, पच्चीस वर्ष है। और परिवार के पचास वर्ष आयु वाले एक सदस्य के निधन के बाद परिवार की औसत आयु कितनी है? अब देखो छह व्यक्ति उस परिवार में, उनकी औसत आयु कितनी दी है, पच्चीस, यानी कि छह व्यक्तियों की एज कितनी है, छह व्यक्तियों की आयु का योग, छह व्यक्तियों की आयु का योग अगर निकालेंगे तो हमें पता है अगर औसत दिया गया है तो छह व्यक्ति हैं तो जितना औसत होता है उन्हीं से गुणा कर दो, तो जितने व्यक्ति होते हैं तो पच्चीस छक्का कितना हो जाएगा आपका, डेढ़ सौ। क्लियर है? तो छह व्यक्ति के जितनी भी एज है उनका योग कितना आ गया, डेढ़ सौ आ गया। और पचास वर्ष की आयु की एक व्यक्ति का निधन हो गया, यानी कि एक सौ पचास में से एक पचास वर्ष वाला चला गया, तो अभी उनकी आयु कितनी बची, सौ। अब लोग कितने बचे, पाँच। पहले छह लोग थे ना, एक बेचारा निधन हो गया एक का, तो पाँच बचे, तो कितना हो जाएगा इनका औसत, पाँच से काट दो बीस आ जाएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका बी है बीस वर्ष, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए आई होप क्लियर होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये रहा कि निम्नलिखित दी गई श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, बताइए सर। आसान सा क्वेश्चन है, पाँच है, चौदह है, तीस है और पचपन है। तो यहाँ पर बताना है कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, पाँच, चौदह, तीस, पचपन, तो क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। जवाब दीजिए सभी लोग। तो यहाँ पर देखिए कुछ करना नहीं है, देखिए पाँच है फिर आपका चौदह है, जवाब देखिए आना शुरू हो गया। तो इनके बीच का डिफरेंस देखो नौ डिफरेंस है, और चौदह और तीस के डिफरेंस देखो आपका सोलह का डिफरेंस है, तीस और पचपन के बीच का डिफरेंस देखो आपका पच्चीस का डिफरेंस है। अब डिफरेंस है आपको कुछ देखो कुछ कॉमन चीज दिख रही है, तीन का वर्ग, चार का वर्ग सोलह, पाँच का वर्ग पच्चीस, यानी कि अगला जो आएगा छः का वर्ग आएगा, और छः का वर्ग कितना होता है सर, छत्तीस होता है। तो पचपन में कितना जोड़ देंगे दोस्तों हम लोग, छत्तीस जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, नाइन्टी वन ही तो आएगा। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका सी है नाइन्टी वन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया दोस्तों? तो आई होप ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। समझ में आ रहा है तो यार लाइक करते हुए चलना, क्लियर है? अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो भैया क्या है कि भैया संगीता का भाई जो है अजय है, अजय के पिता राम है। ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। दो से तीन क्वेश्चन अगर आपके पेपर में तीस चालीस क्वेश्चन आ रहा है तो दो से तीन क्वेश्चन तो आपके बनने ही बनने हैं ब्लड रिलेशन से, दो क्वेश्चन तो आपको मान के ही चलो। तो संगीता का भाई अजय है, तो देखो संगीता है, तो संगीता का भाई है, यहाँ पर भाई लिख देते हैं, ये संगीता माइनस कर दो, भाई अजय कर दो, प्लस हो गया। उसके बाद कह रहा है कि अजय के पिता राम है, यानी कि इनके पिता जो है, पिता यहाँ पर लिख दे रहे हैं जिससे आपको समझ में आता रहे। इनके पिता कौन है सर आपके? राम है। राम को आर से लिखना चाहिए था। और राम की भांजी जो है कमला है। भांजी का मतलब क्या होता है? राम की बहन, राम की सिस्टर हो जाएगी सिस्टर, और सिस्टर की जो बेटी होगी, इनकी जो बेटी होगी, इनकी बेटी जो है कमला है, कमला है, क्लियर है? तो ये होगी कमला। उसके बाद कह रहा है कि बताइए कमला की माँ का संगीता से क्या संबंध है। अब जो कमला की माँ होगी, कमला की माँ यानी कि राम की बहन, संगीता से क्या संबंध है बताओ भाई। संगीता मान लो अपने स्थान पर रखो, मेरे पापा की बहन मेरी क्या लगेगी, बुआ लगेगी ना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो इसका ए है बुआ, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो थोड़ा सा लॉजिक लगाना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है और आपका आंसर जो है आपके सामने होगा। तो क्लियर है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर क्यों करेक्ट होगा। चलिए क्लियर तो हो ही गया होगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कह रहा है कि इस प्रश्न में चार विकल्पों में से तीन विकल्प जो है तार्किक रूप से संबंधित हैं। उस शब्द को चुनिए जो अलग है। ममता बनर्जी, मायावती, वसुंधरा राजे और प्रतिभा सिंह, देवी सिंह पाटिल। तो ये तो आराम से बता सकते हो, मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, मायावती मुख्यमंत्री रह चुकी हैं, वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री, ये सारे के सारे मुख्यमंत्रियां हैं। लेकिन अगर हम इनकी बात करते हैं तो ये कौन है सर? राष्ट्रपति हैं, इसलिए आपका ये जो है आपका राष्ट्रपति रह चुकी है। तो ये यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि भैया अगर बारह गुणे छः का मतलब दो सौ सात, चौदह गुणे सात का मतलब आपका आठ सौ नौ दिया गया है और तेरह गुणे चार का मतलब दिया गया है, कितना होगा? तो ये बताओ, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है, जवाब दीजिए। सभी लोग कोशिश किया करिए पहले खुद जवाब देने की, उसके बाद मैं आपको यहाँ पर आंसर बताता हूँ। चलिए जवाब देखिए आना शुरू हो गया है। तो बिल्कुल सही बात है, देखिए यहाँ पर करना कुछ नहीं है। बारह छक्का कितना होता है सर आपका? बहत्तर होता है। बहत्तर को उल्टा कर दो सत्ताईस, बीच में एक टू जीरो लगा दो, दो सौ सात आ गया। चौदह सत्ते कितना होता है? अट्ठानवे। अट्ठानवे को सर उल्टा कर दो तो नवासी और बीच में एक जीरो लगा दीजिए, आठ सौ नौ आ जाएगा। फिर तेरह चौका कितना होता है सर? बावन। बावन को उल्टा कर दो तो दो सौ पाँच आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका डी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, दो सौ पाँच। समझ में आ गया दोस्तों, क्लियर हो गया ना सर, दो सौ पाँच कैसे आएगा, समझ में आ गया होगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए ध्यान से क्या कह रहा है कि राम और श्याम की वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, चार अनुपात तीन है। तीन साल बाद श्याम की आयु कितनी हो जाएगी, अट्ठारह वर्ष हो जाएगी। तो राम की वर्तमान आयु क्या है? देखो सर सिंपल सा फंडा है, राम है और श्याम है, इनकी वर्तमान आयु का अनुपात कितना है सर, चार अनुपात तीन दिया गया है। तो इनकी आयु का अनुपात देखो, चार अनुपात तीन है। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि राम की एज चार यक्स, श्याम की एज कितनी हो जाएगी, तीन यक्स हो जाएगी। तीन वर्ष बाद श्याम की आयु, श्याम की आयु अभी कितनी है सर, तीन यक्स है ना, तो तीन वर्ष बाद तो तीन यक्स प्लस कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। इनकी एज कितनी है आपकी अट्ठारह हो जा रही है, तो तीन एक्स का मान निकालो तो अट्ठारह में से तीन गया कितना हो जाएगा सर, अट्ठारह में से तीन घटाइए सर पंद्रह, तो एक्स का मान कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो तीन वर्ष बाद यक्स का मान कितना आ गया, पाँच आ गया। अगर यक्स का मान पाँच आ गया तो हमसे पूछ रहा है कि राम की वर्तमान आयु कितनी है, तो राम की वर्तमान आयु अभी कितना है, चार एक्स है, तो चार गुणे कितना कर दो, पाँच कर दो, तो चार पंचे कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका ए है बीस वर्ष, ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो बताइए सर ऑप्शन नंबर जो इसका ए है कैसे करेक्ट हुआ, क्लियर है? चलिए I hope सबको क्लियर होगा। आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने ये है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है कि निर्धारित करना है कि कौन सा निष्कर्ष दिए गए कथनों के आधार पर युक्ति संगत है। सभी कप ग्लास है। अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन में हमने आपको बताया है दो तरह के फिगर बनते हैं, तो दोनों तरह के फिगर को आपको बना करके क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो भैया सभी कप आपके देखो सभी, ये चले थोड़ा सा बड़ा फिगर बनाते हैं, तो सभी कप, सभी ये कप हो गया और सभी कप आपके क्या हैं, गिलास हैं। ये आपका गिलास हो गया, गिलास है सर। चलिए इसके अलावा यहाँ पर कह रहा है कुछ गिलास थाली, यानी कि कुछ गिलास आपका क्या हो गया, यहाँ पर कुछ गिलास आपका थाली हो गया। तो एक फिगर तो आपका ऐसा बन सकता है। तो और चलो एक ही फिगर से लगाओ तब भी आपका आंसर आ जाएगा, बट मैं दूसरा फिगर भी बना देता हूँ। पहले पहले फिगर से देखते हैं आता ही नहीं आता है। तो क्या कुछ थाली कप हैं, तो क्या कुछ थाली कप हैं? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है सर। और अगला कह रहा है सभी थाली कप हैं, भाई थाली और कप में कोई भी संबंध है नहीं है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ना तो निष्कर्ष एक सही है ना तो निष्कर्ष दो सही है। समझ में आ गया ना। लेकिन कभी-कभी आपके ऑप्शन में या तो या वाला ऑप्शन आता है, तब आपको ये वाला फिगर देखो ये भी देखना पड़ता है। ये हमने कप बना दिया सी और ये बना दिया गिलास यानी कि जी, और यहाँ पर कुछ थाली कह रहा है तो थाली आपका ये भी तो हो सकता था, थाली यानी कि थाली यहाँ पर कर दिया, तो आपका इस तरह से फिगर बन सकता था सर। तो यहाँ पर जैसे पहला वाला ऑप्शन है कुछ थाली कप, देखो थाली और कप का संबंध देखो कुछ कुछ यहाँ पर दिख रहा है ना, तो ये वाला फिफ्टी परसेंट यहाँ पर सही हो सकता था। तो अगर या वाला ऑप्शन होता ना, या तो निष्कर्ष एक सही है, तो यहाँ पर तब हम लोग इस फिगर को भी बना करके इसकी भी सहारा, इसका भी सहारा लेते। तो कभी कभी ये चीज़ दिमाग में रखना है, लेकिन वैसे भी वो ज़्यादातर बैंक में या आपके लॉजिकल बिल्कुल रीजनिंग आता है तब उसमें पूछा जाता है, तो उसमें टेंशन की जरूरत नहीं है। तो ऑप्शन नंबर जिसका सी है वो तो वैसे भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर कि भैया प्रश्न आकृति दिया गया है और कागज को मोड़ करके छेदन और खोलने के बाद वह किस उत्तर आकृति जैसा दिखाई देगा। यानी कि इसको ऐसे मोड़ा गया और यहाँ पर दो छेद किया गया है, उसको खोलना है तो कैसे दिखेगा। इसको ओपन करेंगे तो जैसे ओपन करेंगे तो एक तो दो छेद नीचे हो जाएगा और दो छेद आपका क्या हो जाएगा, ऊपर हो जाएगा। तो चार छेद कहाँ कहाँ पर है, सिर्फ यहीं पर तो है ना सर। ऑप्शन नंबर सी में देखिए चार छेद सिर्फ इसी में है ना, तो ऑप्शन सी आराम से हम लोग कह सकते हैं कि ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि भैया चार छेद तो यहीं पर दिख रहा है ना।
आगे कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, बगल अगल तो बनेगा ही नहीं, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, ध्यान से देखिए कि भाई दी गई आकृति में कौन सा अक्षर नई काली गाड़ियों को दर्शाता है। देखो भाई नई भी हो, काली भी हो, गाड़ी भी हो, तो नई भी हो और काली में भी आए और गाड़ी में भी आए, तो सिर्फ यही बीच वाला जो ऐसा भाग है, देखो ये वाला जो भाग है, ये देखो नई में भी आ रहा है, काली में भी आ रहा है, गाड़ी में भी आ रहा है, तो हम लोग सीधे सीधे ऑप्शन नंबर सी पर टिक कर देंगे, क्योंकि भाई ये नई भी है, काली भी है और गाड़ी भी है। समझ में आ गया ना। वेन डायग्राम तो आपके लिए बहुत आसान बना दिया मैंने, क्योंकि वेन डायग्राम के मैंने इतने आसान आसान से क्वेश्चन आपको आसानी से बता दिए जो आपके टफ लेवल क्वेश्चन थे। I think आप तो गलत नहीं करके आओगे। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है कि कुछ निश्चित प्रेक्षणों में चार से विचलन यानी कि डेविएशन का योग कितना आपका बहत्तर है, जबकि सात से विचलन का योग उसी में माइनस तीन है, तो प्रेक्षणों की संख्या ज्ञात करिए। अब देखो इस तरह का क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कराया है और ये बेसिकली आपका स्टैटिक्स का क्वेश्चन होता है और अभी मंडी परिषद वाला जो आपका एग्जाम हुआ था वहाँ पर इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये क्वेश्चन रखे हैं। तो इस क्वेश्चन को लगाने का मैं आपको बिल्कुल आसान तरीका बताता हूँ, शॉर्ट ट्रिक बता दूंगा। वैसे क्या होता है ये समझो कि भैया चार से प्रेक्षण का विचलन कितना आपका, विचलन का योग कितना है, बहत्तर है। तो अगर चार से विचलन का योग दिया गया बहत्तर, तो आप याद रखिएगा कि ऐसे समझो कि आपका x x one plus x two plus x three और डॉट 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 आपका ये जाएगा एक्स एन तक जाएगा, एक्स एन तक जाएगा, और आपका बहत्तर दिया गया ना, तो बहत्तर और माइनस कितना, अगर चार से विचलन है तो माइनस चार एन कर देंगे। समझ में आ रहा है ना। इसी तरह आपका सात से विचलन का योग दिया गया है तो x one plus x two plus x three और ये डॉट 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 आपका एक्स एन तक जाएगा, तो माइनस तीन दिया गया और यहाँ पर भी माइनस कितना हो जाएगा आपका, सात एन हो जाएगा। क्लियर है। अब देखो ये भी x one x two x three, ये भी x one x two x three x three है, तो ये आपका इस, इस साइड का पक्ष क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, यानी कि बहत्तर माइनस चार एन बराबर माइनस तीन माइनस सात एन, यही तो हो जाएगा ना, यही हो जाएगा। तो सात और चार इधर लेकर आओ तो तीन एन बराबर बहत्तर और तीन कितना हो जाएगा आपका, पचहत्तर हो जाएगा, पचहत्तर तो एन तीन से काटो पच्चीस आ जाएगा, तो एन का मान कितना आ गया आपका, पच्चीस आ गया। तो ये प्रेक्षणों की संख्या कितनी जाएगी आपकी, पच्चीस हो जाएगी। अब तो ये तो एक लॉन्ग मेथड हो गया, पूरा का पूरा कैसे लगाना है वो मैंने आपको बता दिया। अब जब भी आपके सामने इस तरह का क्वेश्चन आए आपको क्या याद रखना है कि भैया चार से विचलन कितना दिया गया, बहत्तर, चार से विचलन बहत्तर दिया गया है तो सीधे करना है बहत्तर माइनस चार एन बराबर सात से विचलन माइनस तीन दिया गया है तो माइनस तीन माइनस सात एन। बस इसी इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिएगा और आपका आंसर कितना आ जाएगा, जो भी आना होगा, जैसे पच्चीस आया था तो यहाँ पर पच्चीस जो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। समझ में आ गया ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है, निम्नांकित आंकड़े का बहुलक ज्ञात करना है। बहुलक आपको पता है ना क्या होता है, जो चीज़ सबसे ज़्यादा बार रिपीट हुई होती है। तो देखो यहाँ पर 20 कितनी बार रिपीट हुआ है, 20 की अगर हम बात करते हैं तो 20 देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है, एक बार, और यहाँ पर दो बार, दो बार रिपीट हुआ है ना, और कितनी बार और नहीं रिपीट हुआ है। इसके अलावा 30 उठाओ, 30 उठाते हैं तो 30 देखिए कितनी बार रिपीट हुआ है, एक बार रिपीट हुआ है, दो बार रिपीट हुआ है, तीन बार रिपीट हुआ है और चार बार रिपीट हुआ है। 30 आपका कितनी बार रिपीट हुआ है, चार आपका चार बार। 15 को उठाओ सर, 15 को उठाते हैं तो वैसे भी हमको इतना पूरा उठाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑप्शन में जो दिया गया बस उसी में से कोई एक होगा तो उसी को उठाते हैं। तो जैसे 15 को उठाने की जरूरत नहीं है तो 15 नहीं उठाते हैं, हमको 46 उठाना है, 46 को उठा लो। 46 कितनी बार आया देखो, 46 आपका एक बार भी नहीं आया है सर, ये तो हो गया खत्म, ये ऑप्शन आपका खत्म हो गया। 30 की बात करते हैं, 30 आपका चार बार आया है तो 30 चलो हमें पता लग गया ये चार बार आया है। 35 उठा के देख लो, 35 कितनी बार आया देख लीजिए सर, 35 आपका एक भी बार नहीं आया है सर, 35 भी आपका एक बार भी नहीं आया। अब 33 उठा के देख लो, 33 की अगर हम बात करते हैं तो 33 देखिए आपका 1 2 3 बस और नहीं आया ना, तो 33 तीन बार आया। तो सबसे ज़्यादा बार कौन सा आया आपका सर, ये 30 आया है जो कि चार बार आया है। तो बहुलक आपका क्या हो जाएगा, बी, यानी कि 30 हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये तो बहुत नॉर्मल सा क्वेश्चन था, आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से क्या कह रहा है कि भैया किसी चर के मान 2 7 4 6 5 9 और 1 इनकी माध्यिका ज्ञात करना है। भैया कोई चर है उनका मान क्या है, 2 है, 7 है, 4 है, 6 है, 5 है, 9 है और आपका 1 है, इनकी माध्यिका ज्ञात कीजिए। अब देखो माध्यिका ज्ञात करने का मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा फंडा बताऊंगा, बहुत आसान है। माध्यिका देखो दो तरीके से होते हैं, एक तो सम की माध्यिका, एक आपकी विषम की माध्यिका। तो सम की माध्यिका का फॉर्मूला होता है एन बाई टूवा पद, क्या होता है सर, सॉरी विषम का मतलब होता है एन प्लस वन बाई टूवा पद, और सम वाले में थोड़ा सा लंबा होता है। सम वाले में क्या होता है, एन बाई टूवा पद प्लस एन बाई टू प्लस वनवा पद और डिवाइड बाई आपका दो होता है, कुछ इस तरह से निकालना होता है। तो यहाँ पर पहले देखो एन क्या है, सम है या विषम है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो एन बराबर कितना आपका सात है, यानी कि आपका ये विषम है। तो विषम के लिए तो बहुत आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि n by n plus one divide by टूवा पद निकालना है। तो देखो पहले तो इसको हम लोग एक, एक सही क्रम यानी कि आरोही क्रम में बिठाएंगे। तो पहले एक है, फिर दो है, फिर चार है, फिर पाँच है, फिर छः है, फिर आपका सात है, फिर आपका नौ है। तो ये विषम आपका एक आरोही क्रम हो गया। उसके बाद एन बराबर विषम है तो हमने फॉर्मूला क्या आता है, एन प्लस वन बाई टूवा पद, तो एन यानी कि सात और सात प्लस एक बाई टू यानी कि आठवां, आठ बाई दो यानी कितना आ जाएगा आपका चारवां पद। तो चारवां पद का मतलब क्या होता है, पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद आपका क्या है, पांच ही है। तो, तो, तो ऑप्शन नंबर जो इसका बी है पांच, वो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है दोस्तों? आई होप ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, यहाँ पर क्या कह रहा है, ध्यान से देखिएगा कि भाई राशि एक दो तीन डॉट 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 एन का माध्य ज्ञात करना है। एक दो तीन, यहाँ पर एक बटे दो है, इसका माध्य ज्ञात करना है। माध्य का फॉर्मूला होता है सिंपल, देखो माध्यिका अलग है माध्य अलग है, और माध्य का एक फॉर्मूला क्या होता है हमेशा याद रखिएगा, सिंपल सा, अगर आपका एक आरोही क्रम में लिखा गया है या नहीं भी लिखा गया उससे मतलब नहीं होता है। माध्य का फॉर्मूला होता है एक बटे दो एन प्लस वन। क्या होता है फॉर्मूला? एक बटे दो एन प्लस वन। अब कहोगे आप ये कहाँ से आया है, तो माध्यिका का मतलब, माध्य मतलब होता है औसत। देखो माध्य मतलब क्या होता है आपका, औसत होता है। तो ऐसे समझो माध्य का मतलब होता है आपका औसत, यानी कि हम लोग यहाँ पर ऐसे समझो कि औसत का मतलब क्या होता है, जो ऊपर दिया गया एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार डॉट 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 यन तक सबको जोड़ करके भाग दे देना है यन से। अब मुझे पता है कि किसी भी प्राकृतिक संख्या का यन पदों का योग क्या होता है, यन पदों का योग क्या होता है, एक बटे दो यन एन प्लस वन, यानी कि यन एन प्लस वन, यही तो होता है ना। ऊपर का योग तो ये आ गया और डिवाइड बाय आपका क्या यन है, यन से एन कैंसिल आउट हो गया, बचा क्या एक बटे दो यन ही तो बचा, तो यहाँ पर आई सॉरी एन प्लस वन ही तो बचा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा एक बटे दो एन प्लस वन हो जाएगा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपका पाई चार्ट, कल मैं और रखूंगा, ढेर सारे क्वेश्चन यहाँ पर रखने की कोशिश करूंगा। पाई चार्ट में क्या होता है देखो ध्यान से, निम्नांकित पाई चार्ट किसी परिवार के घरेलू परिवार के घरेलू बजट को दर्शाता है। अब देखो ये किसी परिवार का घरेलू बजट दर्शा रहा है, और हमेशा पाई चार्ट में याद रखिएगा कि ये जो पंद्रह दस पच्चीस अट्ठारह बारह, यहाँ पर ई का मान नहीं दिया गया है, तो ई का मतलब हो गया आपका इन सबको जोड़ करके सौ से घटा दो तो ई का मान भी निकाल सकते हो। देखो इस क्वेश्चन में भले ई के बारे में नहीं पूछा गया हो, लेकिन मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ, क्योंकि आपके पेपर में आप, अगर आपका कुछ क्वेश्चन इस तरह से आ गया नहीं दिया है तो कैसे निकालोगे, तो इनको जोड़ो पंद्रह दस पच्चीस, पच्चीस पच्चीस पचास और अट्ठारह बारह कितना होता है तीस, तो पचास तीस कितना हो गया अस्सी, तो अस्सी परसेंट तो आपका ये सारा आ गया, और सौ में से घटा दो तो कितना आ जाएगा आपका बीस परसेंट। तो ई का मतलब भी हमारा निकल करके आ गया कितना सर बीस परसेंट। तो हमें सबकी वैल्यू पता चल गई। अब जो पूछ रहा आराम से निकाल सकते हो, ए भोजन का है, बी यातायात का है, सी वस्त्र का है, डी विविध खर्च का है, ई बचत का है, एफ आपका मकान किराए का है। अब यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है, देखो ई के बाद एफ आपका मकान किराया है, कह रहा है यदि परिवार की मासिक आय कितनी है तीस हज़ार आठ सौ रुपये है, तीस हज़ार आठ सौ रुपये ये परिवार की क्या है मासिक आय है, तो मकान किराए पर कितना खर्च होता है। मकान किराया, मकान किराया देखो आपका क्या है यफ है ना, तो अगर मकान किराया आपका यफ है तो हम लोग कह सकते हैं यफ देखिए कहाँ है, यफ आपका ये है सर, ई एफ, यफ आपका कितना है पंद्रह परसेंट, तो मकान किराया कितना खर्च हो रहा है पंद्रह परसेंट, यानी कि जो तीस हज़ार आठ सौ है इसका हम लोग कितना परसेंट निकालेंगे सर पंद्रह परसेंट निकालेंगे, तो पंद्रह बटे सौ, जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो कट गया, कितना आ गया सर पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह ते पैंतालीस एक छियालीस, तो छियालीस तो कितना आ गया सर आपका बीस रुपये, यानी कि ऑप्शन नंबर जो इसका बी है वो यहाँ पर क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया ना दोस्तों, तो यहाँ पर ऑप्शन बी पर हम लोग टिक कर देंगे।
तो ये रहे आज के कुछ 50 क्वेश्चंस और आई होप एक घंटे में मैंने आपको 40 क्वेश्चंस के आसपास कवर करवाए। और आपको आज के जो सारे क्वेश्चन थे कैसे लगे आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और अगला वीडियो में आपको क्या क्या टॉपिक चाहिए, टॉपिक तो मैं खुद लेकर के आऊँगा आपके लिए अच्छे अच्छे, वो तो रहेगा ही रहेगा। और इसी टाइम कल आप लोग को फिर से जो लाइव टेस्ट है वो करवाया जाएगा और आप लोग बस इसी टाइम पे आ जाया करो, इसी टाइम पे आपको देखने को मिलता रहेगा। तो टाइम तो आपको दिख ही गया कौन सा किस टाइम पे आप आज का जो टेस्ट है चला है, तो इसी टाइम पे आप लोग पर डे पर डे आपको आना है, आपको इसी तरह की क्लासेस देखने को मिलती रहेंगी।